प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार। आज के इस video me ham karenge अपठित गद्यांश और अपठित गद्यांश में से पूछे जाने वाले प्रश्नों का उत्तर कैसे दें। board परीक्षा 2022 के लिए board ने हाल ही में जो नया पैटर्न जारी किया है, उस पैटर्न के आधार पर आपकी board परीक्षा में एक अपठित गद्यांश पूछा जाएगा और एक अपठित पद्यांश पूछा जाएगा। प्रत्येक में से छः अति लघुत्तरात्मक प्रश्न आएंगे और प्रत्येक प्रश्न होगा एक नंबर का। तो आज हम इसी सीरीज़ में अपठित गद्यांश को हल कर रहे हैं और अपठित गद्यांश को पहले पढ़ेंगे, उसके बाद इसमें से पूछे गए छः प्रश्नों के उत्तर देंगे। तो यहाँ पर आपको एक एक प्रश्न हम हल करके आपको बताएंगे किस तरीके से आपको इन प्रश्नों का उत्तर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें पहला ही पहला, सबसे पहले तो हम एक काम करते हैं कि ये जो गद्यांश है इसको हम पढ़ लेते हैं और उसके बाद में हम इन प्रश्नों का उत्तर देते हैं। तो मैं आपको पढ़ करके सुना देता हूँ। भीष्म ने कभी बचपन में पिता की गलत आकांक्षाओं की तृप्ति के लिए भीषण प्रतिज्ञा की थी, वह आजीवन विवाह नहीं करेंगे, अर्थात इस संभावना को ही नष्ट कर देंगे कि उनके पुत्र होगा और वह या उसकी संतान कुरुवंश के सिंहासन पर दावा करेगी। प्रतिज्ञा सचमुच भीषण थी। कहते हैं कि इस भीषण प्रतिज्ञा के कारण ही वह देवव्रत से भीष्म बने। यद्यपि चित्रवीर्य और विचित्रवीर्य तक तो कौरव रक्त रह गया था, तथापि बाद में वास्तविक कौरव रक्त समाप्त हो गया। केवल कानूनी कौरव वंश चलता रहा। जीवन के अंतिम दिनों में इतिहास मर्मज्ञ भीष्म को यह बात क्या खली नहीं होगी? भीष्म को अगर यह बात नहीं खली तो और भी बुरा हुआ। परशुराम चाहे ज्ञान विज्ञान का ज्ञान विज्ञान की जानकारी का बोझ ढोने में भीष्म के समकक्ष न रहे हो, पर सीधी बात को सीधा समझने में निश्चय ही वह उनसे बहुत आगे थे। वह भी ब्रह्मचारी थे, बाल ब्रह्मचारी। भीष्म जब अपने निर्वीर्य भाइयों के लिए कन्या हरण कर लाए और एक कन्या को अविवाहित रहने को बाध्य किया, तब उन्होंने भीष्म के इस पा इस पावन कार्य को क्षमा नहीं किया। समझाने बुझाने तक ही नहीं रुके, लड़ाई भी की, पर भीष्म अपनी प्रतिज्ञा के शब्दों से चिपटे ही रहे। वह भविष्य नहीं देख सके, वह लोक कल्याण को नहीं समझ सके। फलतः अपहृता अपमानित कन्या जल मरी। तो यह है आपका एक गद्यांश। इसमें से हम प्रश्नों का उत्तर देते हैं। पहला प्रश्न यह है, देवव्रत को भीष्म कहकर क्यों पुकारा गया?
प्रश्न को समझिए, देवव्रत को भीष्म कहकर क्यों पुकारा गया? प्रश्न पढ़ने के बाद पुनः यहाँ पर आइए आप, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, कहते हैं कि इस भीषण प्रतिज्ञा के कारण ही वह देवव्रत से भीष्म बने। तो इन्होंने कौन सी प्रतिज्ञा करी थी? इन्होंने जो है एक भीष्म भीषण प्रतिज्ञा करी थी और इस प्रतिज्ञा की वजह से उन्हें भीष्म कहा गया। प्रतिज्ञा ये थी कि वह आजीवन विवाह नहीं करेंगे। तो इस प्रश्न का हमें उत्तर देना है। उत्तर कैसे देना है कि देवव्रत ने जीवन भर विवाह न करने की भीष्म प्रतिज्ञा की थी, जिस पर वे जीवन पर्यंत अड़िग रहे थे। प्रतिज्ञा की थी और उन्होंने प्रतिज्ञा का पालन भी किया था और अपनी इस भीषण प्रतिज्ञा के कारण वह भीष्म कहलाए। तो शुरू में उनका नाम था देवव्रत, बाद में वो भीष्म कहलाए। दूसरा प्रश्न, प्रश्न है दूसरा, भीष्म ने क्या प्रतिज्ञा की थी? तो आप यहाँ पर देखिए, हमारे इस पैराग्राफ में स्पष्ट रूप से इस गद्यांश में लिखा हुआ है कि भीष्म ने कभी बचपन में पिता की गलत आकांक्षाओं की तृप्ति के लिए, अपने पिता की आकांक्षाओं की तृप्ति के लिए खुद ने भीषण प्रतिज्ञा की थी और वो प्रतिज्ञा थी वह आजीवन विवाह नहीं करेंगे। तो इस तरीके से इस प्रश्न का उत्तर क्या है, प्रतिज्ञा क्या की थी? भीष्म ने आजीवन अविवाहित रहने की प्रतिज्ञा की थी ताकि उनका पुत्र या उनकी संतान कुरुवंश के आसन पर, कुरुवंश के सिंहासन पर बैठने का दावा नहीं करे। तो ये इन्होंने प्रतिज्ञा करी थी। ध्यान रखना इसमें कि आप इन जो आप जो आप जो भावार्थ समझे हो उसको अपने शब्दों में लिखने का प्रयास करें, लाइन टू लाइन आपको वहाँ से कॉपी पेस्ट नहीं करना है। तीसरा प्रश्न है, भीष्म ने भीषण प्रतिज्ञा क्यों की थी, क्या कारण था? तो हमने पहले पढ़ा है कि अपने पिता की गलत आकांक्षाओं की तृप्ति के लिए भीष्म ने प्रतिज्ञा की थी। तो तो कारण क्या था, पिता की आकांक्षाएं क्या थी? भीष्म के पिता है ना, महाराज शांतनु जो थे उनकी, उन्होंने क्या किया कि एक धीवर कन्या मत्स्यगंधा से वो विवाह करना चाहते थे, लेकिन इस मत्स्यगंधा के पिता जो थे उन्होंने एक शर्त रखी थी कि उसकी संतान को, यानी मत्स्यगंधा की होने वाली संतान को जो है ये राज्य मिलना चाहिए, राज्य मिलना चाहिए, ठीक है ना। तो कहते हैं कि मत्स्यगंधा के पिता चाहते थे कि उसके दोहित्र ही कुरुवंश के आसन, कुरुवंश के सिंहासन पर बैठे। भीष्म ने, जब भीष्म को यह बात पता चली तो उन्होंने अपने पिता की आकांक्षाओं की तृप्ति के लिए उन्होंने ये प्रतिज्ञा करी थी कि मैं आजीवन अविवाहित रहूंगा, मैं विवाह नहीं करूंगा ताकि मेरी कोई संतान नहीं होगी और मेरी संतान इस सिंहासन का जो है वो अधिकार नहीं मांगेगी। तो भीष्म ने आजीवन अविवाहित रहने की प्रतिज्ञा कर, करके मत्स्यगंधा के पिता को संतुष्ट किया कि उनका दोहित्र ही कुरुवंश के सिंहासन पर बैठेगा। तो इसलिए इन्होंने जो है वो भीष्म भीषण प्रतिज्ञा की थी भीष्म ने।
चौथा प्रश्न है, चित्रवीर्य और विचित्रवीर्य कौन थे? इस गद्यांश को पढ़ने के बाद आपको ये उत्तर देना है। चित्रवीर्य और विचित्रवीर्य मत्स्यगंधा के गर्भ से जन्म लेने वाले महाराज शांतनु के पुत्र थे। यानी जो भीष्म थे, यानी जो देवव्रत थे, उसके ये भाई थे, ये सौतेले भाई थे इनके, ठीक है, और वे भीष्म के सौतेले भाई लगते थे। अगला प्रश्न है आपके लिए पांचवा प्रश्न, इस गद्यांश में से लिया गया कि भीष्म तथा परशुराम में गुणों संबंधी क्या अंतर था, दोनों में क्या गुण थे। तो जो नीचे वाला पैराग्राफ हमने देखा था गद्यांश का जो भाग है नीचे वाला, उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि भीष्म ज्ञान विज्ञान पर आधारित रहते थे, परंतु लोकहित की सीधी बात उनकी समझ से परे होती थी। परशुराम लोकहित की सीधी सीधी सच्ची बात को सरलता से समझ लेते थे, यद्यपि उनको ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में महारत हासिल नहीं थी। तो ये तो इनके गुणों में अंतर हो गया। और दूसरा ये है कि दोनों ही बाल ब्रह्मचारी थे। अगला प्रश्न है, लास्ट और अंतिम प्रश्न, जो छठवां प्रश्न है, हर गद्यांश में और हर पद्यांश में अंतिम प्रश्न इसी प्रकार का पूछा जाता है। प्रस्तुत गद्यांश के लिए एक उचित शीर्षक सुझाइए। तो इस पद्यांश को पढ़ने के, इस गद्यांश को पढ़ने के बाद आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ गया होगा कि भीष्म की भीषण प्रतिज्ञा के बारे में इस, इस गद्यांश में चर्चा की गई है। तो आपको लिखना है कि उपयुक्त गद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक है भीष्म की भीष्म प्रतिज्ञा, है ना, मतलब बड़ी गंभीर प्रतिज्ञा इनकी। तो ये जो है हमने गद्यांश कर लिया। अब ये हमने पूर्व के वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं इस पर कि किसी भी अपठित गद्यांश को हल करने के लिए हमें कौन-कौन सी बातें ध्यान में रखनी है। तो आप इसके लिए आप हमारा जो पिछला वीडियो है वो देख सकते हैं, जिसका आपको लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और साथ ही साथ इस वीडियो के ऊपर जो आई बटन है वहाँ पर भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। तो आप क्लिक करके हमारा पिछला जो वीडियो है उसको भी देख सकते हैं। इस प्रकार के ये वीडियो की सीरीज़ हम model प्रश्नों की सीरीज़ को लगातार जारी रखेंगे और आने वाले टाइम में हम एक और नया model paper आपके लिए लेकर के आएंगे। board परीक्षा का जो 2022 का जो लेटेस्ट पैटर्न है, जो 30% सिलेबस कम करने के बाद जो शेष आपका जो टॉपिक बचे हैं आपके, उसमें से उसके आधार पर जो है आपको नया बिल्कुल लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित ये model paper मिलेगा। तो यदि आप नए हैं, पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर करिए और लगातार हमारे साथ बने रहिए। board में सर्वाधिक अंक प्राप्त करने के लिए, शत प्रतिशत अंक प्राप्त करने के लिए आपको यहाँ पर क्वालिटी एजुकेशन मिलेगा, वो भी बिल्कुल फ्री। धन्यवाद आपका इस वीडियो में जुड़ने के लिए। Thank you.